समय होला कमजोर त हर कोई साथ छोड़ देला। हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं सभी लोग? तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की क्लास को। और हम जो है आज mensuration पढ़ने वाले हैं। mensuration में थ्री डी फिगर चल रहा है हमारा। पिछले क्लास में मैंने आपको शंकु के बारे में पढ़ाया था और आज के इस क्लास में घन और घनाभ से आप सवाल देखेंगे। चाहे आप कमजोर विद्यार्थी गणित में कितना भी रहे हो, पर आपको गणित समझ में आएगा, इसकी हंड्रेड परसेंट गारंटी है, है ना। तो इसकी गारंटी कार्ड दी जाती है कि आपको समझ में आना ही आना है, ना समझ में आएगा ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो बताइए कैसे हैं सब लोग, बढ़िया हैं? जल्दी से बताएं कैसे हैं सब लोग। हो बनला के दस गो साथी, बिगड़ला के केहू ना, आपन बनैबा कैसे केहू तोहार होई ना। कि हाथ धरा के हाथ हाथ से हाथ छोड़ देला, जब समय होला कमजोर। कि जब समय होला कमजोर त हर कोई साथ छोड़ देला। कि जब समय होला कमजोर त हर कोई साथ छोड़ देला। हेलो दोस्तों, सबको गुड मॉर्निंग भाई, सबको गुड मॉर्निंग। लाइक नहीं करते हो, बताओ कितना शानदार मैंने सुबह सुबह इतना जबरदस्त गाना सुनाया है, बताओ। कि जब समय होला कमजोर त हर कोई साथ छोड़ देला। हम्म, हम्म। आइए शुरू करेंगे हम लोग। जैसे ही अपने हजार स्टूडेंट का अटेंडेंस बन जाएगा हम इस क्लास को आगे बढ़ाएंगे। और आज की क्लास में हम Cube and Cuboid पर बात करने वाले हैं, घन और घनाभ पर बात करने वाले हैं, है ना। सब लोग कैसे हैं? सब लोग एकदम बढ़िया। Good morning, good morning, good morning, सभी को गुड मॉर्निंग जी, सभी को गुड मॉर्निंग। तो क्लास को हम शुरू करेंगे और आज के क्लास में घन और घनाभ के बारे में दोस्तों, हम जो ये लूडो छक्का खेलते हैं ना, लूडो छक्का खेलते हैं ना, वही तो हमारा क्या है, घन है, वही घन है हमारा, क्यूब है, है ना।
चलो सबको गुड मॉर्निंग, सबको गुड मॉर्निंग जी, सबको गुड मॉर्निंग। हाँ अभी अटेंडेंस नहीं बना पाए हैं आप लोग, आठ सौ सत्तासी लोग हैं और चार सौ छियासी लोग ही लाइक का बटन दबाए हैं। वही अटेंडेंस होता है कि आप क्लास में आ गए हैं और अपनी ईमानदारी से, जैसे एक टीचर क्लास में आ गया वैसे ही एक स्टूडेंट क्लास में आ गया, तो इससे पता चलता है कि भाई हम दोनों तैयार हैं पढ़ाई के लिए। और आप सोचते हैं कि मास्टर थोड़े ना हमको देख रहा है, मास्टर आपको नहीं देख रहा है, पर एक ईश्वर है जिसके पास एक ऐसा रजिस्टर है कि सबका लेखा जोखा रहता है, कौन व्यक्ति कितना ईमानदार है, और जो व्यक्ति अपनी ईमानदारी से अपने काम को करता है परिणाम उसको उतना ही बेहतर मिलता है। ये सच बात है जी। तो चलिए सबसे पहले आज को शुरू करते हैं। हम लोग अब नौ सौ चौसठ हो चुके हैं। जैसे ही हम एक हजार होते हैं क्लास को आज स्टार्ट कर देते हैं और बाकी लोग धीरे धीरे आते रहते हैं, बीच में बीस मिनट बाद आते हैं, फिर वही बच्चे बाद में कहते हैं सर समझ में नहीं आया। तो समझ में कैसे आएगा रे पगला, शुरू में हम बेसिक बात बताते हैं, जैसे अभी घन घनाभ का हम बेसिक चीज बताएंगे और बेसिक बताने के बाद हम आपको प्रश्न करवाते हैं, है ना। मैं एकदम बढ़िया हूं मेरे भाई। तो घन और घनाभ की छोटी सी बेसिक है, इसमें बहुत ज्यादा कुछ है नहीं। देखो ये बहुत आसान टॉपिक है, इतना आसान टॉपिक दुनिया में कुछ बना ही नहीं। घन और घनाभ से ना आसान टॉपिक कुछ नहीं बना, मैं आपको बताता हूं। अब जैसे मान लो आपको वर्ग बनाने आता है ना, मेरा ठंड से ना थोड़ा हाथ कांप रहा है जी, सुनो, ये वर्ग बनाने आता है, वर्ग ऐसे बनाया, वर्ग बना के हमने इसको ऐसे लिख कर दिया, बस हमारा तैयार हो गया। हमारा क्या तैयार हो गया जी, हमारा तैयार हो गया यहां पर घन। घन घनाभ बनाना होता, एक आयत खींचते, एक आयत खींचे। अब देखिए इस आयत से, इस आयत से हम बना सकते हैं घनाभ, बहुत प्यारा सा, बहुत प्यारा सा, एकदम आपकी तरह, एकदम क्यूट जैसे आप हो उस तरह का हम बना दिए यहां पर। ये देखो ये आपका घनाभ हो गया, ये आपका घन हो गया। पीछे वाली वीडियो तो प्लेलिस्ट में मिल जाएगी, आप वहां से देख लो। दोस्त मेरे, ये जो आपने बनाया ना घन, घन का क्या है कि प्रत्येक साइड बराबर होता है, यानी यह वर्ग के सतह से, यानी वर्ग को चिपका चिपका के आपने बना लिया, क्या बना लिया, घन। लेकिन इसमें आयत होता है, इसमें क्या होता है आपने देखा, आयत होता है। आयत में क्या होता है, लंबाई चौड़ाई होता है, तो लंबाई चौड़ाई होता है, इसकी सारे साइड आपस में होते हैं बराबर।
अब घन चूंकि थ्री डी फिगर है या घनाभ थ्री डी फिगर है, इसका मतलब इसमें लंबाई, चौड़ाई और मोटाई भी है, यानी ऊंचाई है। मोटाई एक प्रकार का ऊंचाई ही हो गया, बात है समझ में। जैसे ईंट में, ईंट की जो मोटाई होती है, मोटाई वही उसकी ऊंचाई है। अब लंबाई ऐसे मापा जाता है, तो ये लंबाई हो गया। आयत है नीचे देखिए, और जैसा नीचे वैसा ही ऊपर, जैसा आगे वैसा ही पीछे। अब देखिए, यानी लंबाई चौड़ाई माने सिर्फ आयत को सटा सटा के ही बना है, लंबाई चौड़ाई, और खड़ा वाला को एच बोल देते हैं। ये आपका लंबाई है, लंबाई है, लंबाई है, एच है, ई एच है, चौड़ाई है, यानी बी है, ब्रेथ, बी यानी ब्रेथ, इसको चौड़ाई बोलते हैं, यही तो है। और इसकी प्रत्येक साइड क्या हो जाती है, ए ए ए हो जाती है, और कोई बड़ी बात नहीं है। ये सब बात आप जानते ही हैं, हमको कहां कुछ बताना है। आप इसमें जानते हैं, आपको जो पूछा जाएगा एकदम जीरो से समझो, जीरो से। तो ये आपके घन है, ये आपके घनाभ है। दोस्तों आपको एक बात पता है कि ये जो आपने घन बनाया, सुनो, घन बनाने के लिए आपने क्या किया, घन बनाने के लिए आपने एक वर्ग बनाया, दो वर्ग ऐसे लिखा और ऐसे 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 कॉर्नर से कॉर्नर मिला दिया, यह हमारा घन हो गया है। अब घन, घन यानी क्यूब, घन यानी क्यूब, मेरे भाई इसका आयतन पूछा जाता है। तो कोई भी आकृति हो, कोई भी आकृति हो, उसके आधार के क्षेत्रफल में ऊंचाई से गुना कर दोगे तो आयतन ही होता है। अब इसका प्रत्येक साइड ए है, प्रत्येक साइड क्या है, ए। आप बताइए अगर वर्ग होता है तो वर्ग के प्रत्येक साइड अगर ए रहता है, आप क्या करते हैं, लंबाई चौड़ाई गुना करते हैं, ए गुना ए, ए स्क्वायर। तो इसका भी जो नीचे आप देख रहे हो पेंदा है ना, कोई भी ऐसी आकृति, कोई भी ऐसी आकृति जिसका छतरी और पेंदा समान है ना, तो आधार के क्षेत्रफल और ऊंचाई से गुना कर दो, ऊंचाई से गुना कर दो, तो आधार के क्षेत्रफल और गुना ऊंचाई, तो यही हो गया इसका आयतन, यही हो गया इसका आयतन, यानी वॉल्यूम हो गया। जैसे मैं कहता हूं कि ये ना, ये जो चीजें लागू होती हैं उन सभी आकृति पर लागू होती हैं जिनका ऊपर और नीचे समान मिलता है। जैसे आप एक बेलन को ही देख लो, एक बेलन को ही देख लो, ये जो बेलन है ना मेरे भाई, बेलन का ये तो ऊंचाई है, बताओ इसका आधार किसके जैसा है, इसका आधार कौन सी आकृति है, तुम ही बताओ। हाँ, railway का फॉर्म कब भराएगा? जनवरी से फरवरी में इसकी वैकेंसी आ जाएगी जी, जनवरी के अंत तक आपको वैकेंसी आ जाएगी railway में। चलो।
बताओ इसका आधार कैसा है? इसका आधार कहोगे सर एक वृत्त है, और वृत्त का एरिया क्या होता है सर? पाई आर स्क्वायर। अब इसमें एच से गुना कर दिए, यानी आधार और गुना ऊंचाई, यही होता है इसका आयतन, यानी वॉल्यूम होता है, बेलन का आयतन होता है। तो कोई भी आकृति हो जिसका छतरी और पेंदा नीचे वाला समान दिख रहा है, इसका मतलब हुआ कि उसका आयतन निकालने के लिए यह आधार का क्षेत्रफल और गुना ऊंचाई करना होता है। तो आप यहां पर देखिए, क्या घन में भी ऐसा होता है कि उसका, उसका जो है नीचे छतरी और पेंदा समान होता है? कहोगे हाँ सर। तो बस नीचे की एरिया होती है ए स्क्वायर और बस एक ऊंचाई इसका ए से गुना, तो आयतन हो गया ए क्यू। इसीलिए हम घन के आयतन डायरेक्ट याद करते हैं, घन के वॉल्यूम को याद करते हैं ए क्यू से। बात आया समझ में? दूसरी बात समझो, अब इसके प्रत्येक सतह एक वर्ग की तरह है, टोटल छह गो सतह है। देखो आगे उसके जस्ट पीछे एगो ऊपर, उसके जस्ट नीचे एक इधर एक उस उधर, तो दो दो चार आ आगे पीछे दो छह, छह गो सतह है ना। प्रत्येक सतह एक वर्ग है, प्रत्येक सतह एक वर्ग है, और वर्ग का एरिया होता है जी, वर्ग का एरिया होता है ए गुना ए, ए स्क्वायर। ऐसा ऐसा छह गो एरिया है, छह ए स्क्वायर हो गया इसका टोटल सरफेस एरिया। इसके टोटल सरफेस एरिया कितने हो गए? इसके total surface area six A square हो गए। बहुत बढ़िया। अब एक बात बताइए, जब कोई घर ऐसा हो जो एकदम घन के आकार का घर हो, तो आपसे यह कहा जाए, आपसे यह कहा जाए कि भैया इसमें विकर्ण, और विकर्ण कह के कह देता है सवाल कि बड़ा से बड़ा किस लंबाई का बांस रखा जा सकता है, उस घर में किस लंबाई का बांस रखा जा सकता है। ध्यान देना, बांस जब आप रखोगे तो घर के इस कोने से ऊपर, घर के उस कोना में ऊपर रखेंगे, सबसे बड़का बांस इधरे एडजस्ट होगा, होगा कि नहीं होगा? वही होता है घन का विकर्ण, यानी इस कोने से बांस इस कोना को सटा देंगे। सबसे बड़ा बांस अगर आपको रखना है तो आप ऐसे ही रख सकते हो। और यह विकर्ण निकालने के लिए, विकर्ण यानी डी डायमीटर, विकर्ण निकालने के लिए विकर्ण का जो स्क्वायर होता है ना, इसके लंबाई के चौड़ाई के, लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई के स्क्वायर होता है। लंबाई के स्क्वायर, चौड़ाई के स्क्वायर और ऊंचाई के स्क्वायर होता है। मेरे भाई अगर डी बराबर कहो तो स्क्वायर हटेगा तो रूट चढ़ेगा और तीन गो ए स्क्वायर हो जाएगा, तीन गो ए स्क्वायर हो जाएगा तो डी बराबर क्या हो गया, तीन तो रूट के अंदर, लेकिन स्क्वायर ए स्क्वायर है तो ए गो ए बाहर आ जाएगा, यानी घन का जो विकर्ण होता है रूट थ्री ए होता है। घन का विकर्ण क्या होता है, रूट थ्री ए होता है। मेरे भाई ये बात आप समझ गए, तो इतना बात अब लिखने की जरूरत नहीं होता है।
लंबाई चौड़ाई ऊंचाई, बस घन का विकर्ण होता है रूट थ्री ए, घन का विकर्ण होता है विकर्ण डायमीटर, घन का विकर्ण क्या होता है जी, इसका होता है रूट थ्री ए, इसको बोलते हैं रूट थ्री ए। अब यही बात से आपको सवाल पूछे जाएंगे, बहुत ज्यादा कुछ नहीं है, इसी में इधर उधर मिला उला के सवाल पूछा जाता है। तो आपको यह बात अगर समझ में आ गया, आयतन होता है ए क्यू, इसका संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल यानी टोटल सरफेस एरिया, संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल इसमें सिक्स ए स्क्वायर और विकर्ण हो गया इतना। मेरे भाई अगर मैं आपसे कहूं कि अब घनाभ की बारी, घनाभ, तो घनाभ का क्या है, देखो घनाभ का क्या खेल है। घनाभ तो इसमें लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई है, आप इसको पहले तो घनाभ बना लो, घनाभ बना लिया। अब देखिए अब इसमें क्या है, लंबाई ऐसे मापा जाता है, लंबाई है, चौड़ाई है, ऊंचाई है। इसका जो आयतन होता है, चूंकि लंबाई चौड़ाई ऊंचाई ही गुना करते हैं, आपने देखा इसका एरिया नीचे आधार का एरिया है एक आयत, तो लंबाई गुना चौड़ाई और ऊंचाई से आधार के क्षेत्रफल गुना ऊंचाई, तो बस हो जाएगा इसका जो वॉल्यूम हो जाएगा, इसका जो आयतन हो जाएगा एल बी एच हो जाएगा। आपने घन में भी वही काम किया था मेरे भाई, ए गुना ए गुना ए किया था आपने। अब देखिए अब इसका एक बात और, इसका जो होता है ना total surface area, total surface area, तो आप जानते हैं इसमें क्या है, लंबाई है, चौड़ाई है, ऊंचाई है, ये लंबाई है, चौड़ाई है, अब देखो ये ऊंचाई है, ये ऊंचाई है, है ना, ये आपका चौड़ाई है जी, अब देखिए ये आपका लंबाई है जी। तो इसमें क्या है कि टोटल सरफेस एरिया एल गुना बी, इसका एरिया निकाल देंगे, ऐसने ऊपर है एगो, तो देखो एल बी वाला दो गो है तो दो से गुना, ये जैसा है जैसा पेंदा में है वैसा ही छतरी है, तो एगो का एरिया निकाल के दो से गुना किया, टू इंटू एल बी। अब देखो बी एच, अगर इसका एरिया साइड वाला का एरिया निकालना हो तो बी और एच गुना करना होगा, तो बी एच हो गया, और ऐसा इधर ऐसा इधर भी है तो दो गो ई भी हो गया बी एच वाला, एक का एरिया निकाल के डबल कर दे रहे हैं। अब बताइए एल बी हो गया, बी एच हो गया, अब आगे वाला का देखिए, आगे वाला का फ्रंट वाला का तो एल लोगे और एच से गुना करोगे तो एल एच, और ऐसा कै गो है, दो गो है, एगो फ्रंट में आगे एगो उसके बैक पीछे, इस सब को जोड़ दिया तो आपको टोटल सरफेस एरिया जो पता चला उसमें दो कॉमन हुआ और L B plus B H और प्लस एल एच हुआ। यही होता है इसके टोटल सरफेस एरिया यानी कि संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल। हाँ।
चलिए, तो टोटल सरफेस एरिया हो गया two into L B plus B H plus L H. अगर किसी को समझ में नहीं आया तो बोलेगा, बिल्कुल समझ में आया होगा, इस बात का कोई टेंशन नहीं है। अब अब देखिए टोटल सरफेस एरिया आपको पता चल गया। आपको इसकी जो विकर्ण होगी, तो विकर्ण का मतलब है कि कोई ऐसा बांस लाके रखिए जो इसमें, इस घर में रखा जाए और ऐसे रखा जाए कि वो सबसे बड़ा बांस हो, उसमें एडजस्ट किया जा सकता है। हाँ, अब देखो तो यहां से लेकर यहां, यहां, अब यहां से यहां, इस कोने से घर के इस कोने से घर के उस कोना, वही तो विकर्ण होता है। यानी इसका जो विकर्ण होगा, इसका जो डी होगा, यानी विकर्ण का स्क्वायर होता है मेरे भाई, एल का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर प्लस एच का स्क्वायर, यानी तीनों भुजा के वर्गों का योग। अब देखो यहां से डी बराबर आप लिख सकते हो root under L square plus B square plus H square, इसमें कोई डाउट नहीं है। अगर ये चीजें आपको याद हो गई तो अब एक बात सुन लो, जो फॉर्मूला घनाभ का है ना, वही फॉर्मूला तुम्हारा घन का भी है, घन का कोई अलग नहीं है। जो फॉर्मूला तुम्हारे घनाभ का है वही फॉर्मूला तुम्हारे घन का है। वो अलग बात है कि तुम्हारे दिमाग में एगो कह रहा है कि नहीं समझ में आया सर प्लीज फिर से, तो तुम्हारे दिमाग में भूसा भरा हुआ है। अभी दूगो भैंसी पाल लो, वो भैंसी क्या करेगा कि वो सारा भूसा खा जाएगा, तो फिर तुम्हारा दिमाग हो जाएगा खाली, दिमाग हो जाएगा खाली, तो उसके बाद ही सब चीज समझ में आएगा तुमको। हम्म। चलो सर, धुरीना ऐप पर लाइव वीडियो कहां से देखेंगे, और लाइव वीडियो नहीं देख सके तो कहां वीडियो हम बाद में देखेंगे, ठीक है, इसके लिए हम स्पेशल वीडियो बना के आपको डाल देंगे, ठीक है। आ जाओ, अब एक बात सुनो, ये बात को एक बार दिमाग में नोट कर लो कि अगर घनाभ का आयतन है तो लंबाई चौड़ाई ऊंचाई गुना करना है भैया। वक्र पृष्ठ यानी संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल इसका two into L B plus B H plus L H होता है। और इसका जो विकर्ण होता है ना, इसका विकर्ण क्या होता है, तो विकर्ण का स्क्वायर होता है, सीधे होता है लंबाई के स्क्वायर, चौड़ाई के स्क्वायर और ऊंचाई के स्क्वायर। ये तीन गो बात तो यादे करना है और कुछ यादे नहीं करना है। अब एगो बात सुनो, आपको पता है जो फॉर्मूला घन घनाभ में लगा ना, वही फॉर्मूला घन में भी लगा। भरोसा नहीं हो रहा आपको? देखिए अभी भरोसा कराता हूं मैं आपको। जो फॉर्मूला आपने घनाभ में यूज किया वही फॉर्मूला यूज होता है घन में भी। आपको अलग से दिमाग में ये बात भरा गया कि ये अलग है वो अलग है ना। अब सुनो एगो बात बताओ, अगर मान लो यहां पर इसकी भुजाएं 6 सेंटीमीटर दे दिया मैंने, ये घन है, घन की भुजा 6 सेंटीमीटर और मुझे निकालना है आयतन, तो आप बताओ वॉल्यूम क्या होता है? वॉल्यूम क्या होता है घनाभ का? एल बी एच होता है कि नहीं? तो अगर मैं इसी पर निकाल दूं तो भी निकल जाएगा। घनाभ का आयतन होता है एल बी एच, यानी 6 गुना 6 गुना 6 होगा। इसकी लंबाई भी 6, चौड़ाई भी 6, ऊंचाई भी 6। बोलो 6 का क्यू 216 हुआ कि नहीं? बताओ जरा। यानी इस घन का आयतन उस पे भी निकला, यानी घनाभ का ही फॉर्मूला लगा घन में भी। दूसरा बात छोड़ो, अगर मुझे इसके संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल बताना है तो संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल सिक्स ए स्क्वायर होगा, तो 6 गुना छत्तीस, छत्तीस छह के कितना हुआ 216। ये तो घन का है, क्या उसका भी जो फॉर्मूला होता है उस पर भी आ जाएगा? हाँ, two into L B plus B H plus L H, यही ना है, यही ना है इसके संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल, टोटल सरफेस एरिया। अब देखो उस पर भी निकालते हैं 216 आ जाएगा। टोटल सरफेस एरिया कितना, तो two into L B plus B H और प्लस एल एच पर निकालते हैं। भैया जी इसका लंबाई 6, चौड़ाई 6 और ऊंचाई भी 6 कहा जाएगा, 6 6 6। अब बताओ एल बी यहां 2, एल बी यानी 36, बी एच यानी 36, एल एच यानी कि 36, दो दो को गुना करना था। अब 36 36 36 36 36, एक तीन बार 36 108, दो गुना 108 कितना हुआ 216 हुआ कि नहीं हुआ? यानी कि जो फॉर्मूला घनाभ में यूज हो रहा है वही फॉर्मूला घन में भी यूज हो रहा है। हाँ, खाली घन वाला फॉर्मूला घनाभ में यूज नहीं होगा। बात आए समझ में? बहुत बढ़िया। अब जरा ध्यान दीजिए, तो ये बात आ गया आपको समझ में। सुनो, अब अगर इतना बात आप समझ गए हैं तो देखिए आपके सामने एक सवाल है, प्यारा सा सवाल आपके एग्जाम में पूछे गए, आपके एग्जाम में पूछे गए जो भी क्वेश्चन मैं कराने वाला हूं वो सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लिए गए हैं जो पीछे के एग्जाम में पूछे गए हैं। एलपी का बैच दूंगा, बहुत जल्दी एलपी का बैच दूंगा पूरी टीम के साथ। राघव सर भी आ गए हैं तो क्या लाजवाब पढ़ाते हैं आपको पता है, रीजनिंग के महारथी हैं जी इस युग में। 12 मीटर गुना 9 मीटर गुना 8 मीटर की बीमाओं वाले कमरे में रखे जा सकने वाले सबसे लंबी छड़ की लंबाई क्या होगी? ये देखो लंबाई चौड़ाई ऊंचाई अलग अलग दिया हुआ है। इसका मतलब यह है, इसका मतलब यह है कि भैया जी इसमें ऐसा एगो बांस रखना है, बांस नहीं छड़ है, कि जो सबसे लंबा, तो विकर्ण के साइड तरफ जाएगा ना। तो विकर्ण के लिए क्या होता है, root under L square plus B square plus H square, बारह के स्क्वायर, नौ के स्क्वायर, आठ के स्क्वायर, ए बारह के स्क्वायर एक सौ चौवालीस, नौ के स्क्वायर इक्यासी, अब प्लस आठ के स्क्वायर चौसठ, सबको जोड़ दो, सबको जोड़ दो दो सौ नवासी, दो सौ नवासी का कितना आया जी, सत्रह आया, यानी सत्रह मीटर के सबसे लंबा छड़ आप रख सकते हो, हैं। चलो बात है समझ में, बहुत बढ़िया। अब देखो कोई भी बड़ा चीज नहीं है जी, सारे सवाल आपके एग्जाम में पूछे गए जो भी मैं आपको आज करवा रहा हूं। एक फॉर्मूला याद रखना है आपको, एगो फॉर्मूला क्या याद रखना है सुनो, एक फॉर्मूला याद रखना है कि मेरे रिश्तों में हो, सुनो, आपको L plus B plus H का होल स्क्वायर याद है? ई छोड़िए, आपको ई कहां से याद होगा, आप पढ़ाई कब किए? A plus B plus C का होल स्क्वायर याद है? हाँ sir, A square plus B square plus C square plus two into A B plus B C plus C A. E formula के बिना कभी घन घनाभ नहीं पढ़ा जा सकता है बच्चों। बात है समझ में? यानी ए प्लस बी का, A plus B plus C का होल स्क्वायर क्या होता है, A square plus B square plus C square plus two into A B plus B C plus C A. अब मेरे भाई अगर मान लो L plus B plus H का होल स्क्वायर हो, क्या लिखोगे? कहोगे sir L square plus B square plus H square plus two into, यही हो जाएगा L B plus B H plus L H हो जाएगा सर, ये फॉर्मूला। अब ये क्या है ना, two into L B plus B H plus L H जो है ये आपका टोटल सरफेस एरिया है, टोटल सरफेस एरिया है। इस पर अगर मैं रूट लगा दूं, इधर से स्क्वायर हटा, मान लो इसको रूट लगा दूं तो ये हमारा विकर्ण हो जाएगा, विकर्ण हो जाएगा घनाभ का। घनाभ की बात करो, और L plus B plus H यानी तीनों भुजा के लंबाई का योग। बात आया समझ में? यह बात आपको पता होना चाहिए क्योंकि तीनों भुजा के लंबाई का योग L plus B plus H हो गया, स्क्वायर रहेगा, स्क्वायर करेंगे। अगर इस पर मैं रूट लगा दूं, इस पर रूट लगा दूं तो ये विकर्ण हो गया, और ये तो टोटल सरफेस एरिया हो ही गया। इसको क्या बोलेंगे हम? इसको बोलेंगे टोटल सरफेस एरिया। किसका जी? टोटल सरफेस एरिया किसका? तो सर घनाभ का, ये घनाभ का जी। यही बात ना, अभी तक आपने फॉर्मूला याद किया था। इसके बिना काम न चलेगा, इसकी जरूरत है, इसकी जरूरत है मेरे भाई। देखो।
सवाल है, किसी घनाभ की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई का योगफल 28 सेंटीमीटर, यानी L plus B plus H बराबर दिया हुआ है 28 सेंटीमीटर। अब बोलो, यानी तीनों की लंबाई का योग दे दिया, आपको दे दिया L plus B plus H दे दिया है, कितना दे दिया है? 28 दे दिया है। आपको कहता है यदि घनाभ का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल 588 वर्ग सेंटीमीटर है। एक बार मैं इसको लिख देता हूं, two into L B plus B H plus L H कितना है? 588, 588। सवाल कहता है इसका विकर्ण ज्ञात कीजिए। विकर्ण तो निकालेंगे, फॉर्मूला होता है एल, अगर मैं फॉर्मूला यूज करूंगा कि भैया L plus B plus H का होल स्क्वायर क्या होगा, आप कहोगे sir L square plus B square plus H square plus two into L B plus B H plus L H होगा। अब सुनो, L plus B plus H आपको 28 है, 28 का स्क्वायर कर दोगे, 28 का स्क्वायर सीधे सात सौ चौरासी, 28 का स्क्वायर सीधे सात सौ चौरासी। इतना का तुझको मान पता है मुन्ना, 588 इधर लेके आ जाओगे, बहुत बढ़िया। इधर बच जाएगा तुम्हारा L square plus B square plus H square. अब देखो सात सौ चौरासी में से पांच सौ अट्ठासी घटाएंगे, चौदह में से आठ गया छह, सत्रह में से आठ गया नौ, ये हो गया एक, बराबर हुआ आपका L square plus B square plus H square. लेकिन ये विकर्ण नहीं हुआ। विकर्ण होने के लिए ये रूट अंडर होता है तो इस पर भी रूट लगेगा, यानी चौदह हो जाएगा आपको विकर्ण की लंबाई चौदह सेंटीमीटर। Option C answer. कुछ लोगों को दिक्कत हुआ, दिक्कत इसलिए हुआ कि तू यहीं पर काट दिया, दो से पांच सौ अट्ठासी कटने वाला था, तूने काट दिया, गलती किया। बात है समझ में? हाँ, पंद्रह सितंबर को फाउंडेशन बैच खरीदे थे, अभी तक चालू नहीं हुआ, हो जाएगा चालू बिल्कुल। रिकॉर्डेड वीडियो भी ऐप पर अपडेट कर देंगे। देखो आ जाओ, ध्यान दो, ये बात समझ गए। अब देखो इस सब बात के लिए ना इतना लिखना नहीं होता है, तुम्हारे दिमाग में अगर फॉर्मूला सेट रहेगा तो तुम कुछ नहीं, सवाल को फटाक से बना दोगे, कहोगे सर इस सब सवाल में हमको टाइम नहीं लगेगा। कैसे? जैसे ही बुझाया कि लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई का योगफल 28, हाँ L plus B plus H का मान है, घनाभ का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल पांच सौ अट्ठासी, अच्छा यानी two into L B plus B H plus L H का मान है। इसका विकर्ण कहा है, हम झट से यहां तो लिखते हैं, हम जानते हैं L plus B plus H का होल स्क्वायर लिखते हैं, तो यानी आप कुछ नहीं करेंगे, आप सीधे लिख देंगे 28 के स्क्वायर सात सौ चौरासी, इधर हो गया इसका वर्ग, बराबर में हो गया L square plus B square plus H square, और आपको पता है वो पांच सौ अट्ठासी इधर आके घट जाएगा, तो फटाक से पांच सौ अट्ठासी माइनस कर दोगे तो ये आ गया आपका एक सौ छियानवे। लेकिन कहोगे ये विकर्ण नहीं है, विकर्ण तब होता है जब एकरा पर रूट लगेगा, L square plus B square plus H square होगा, तो इस पर रूट लगा तो इस पर भी रूट लगेगा, यानी कि इधर चौदह आ जाएगा। आप इतने काम करोगे, अगर तुमने पढ़ लिया ना एक बार तो आप इतना काम करके सवाल का आंसर निकालोगे, क्योंकि formula A plus B plus C के होल स्क्वायर चलता है घनाभ पर। अब देखो सवाल है कि यदि किसी घन का आयतन है इक्यासी रूट तीन सेंटीमीटर क्यूब, तो इसका कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल। अब घन का आपको दे दिया है क्या, आयतन दे दिया है, तो आयतन का फॉर्मूला होगा ना, आयतन का फॉर्मूला घन के आयतन भुजा क्यू होता है, ए क्यू बराबर हो गया यानी इक्यासी, यदि किसी घन का आयतन इक्यासी रूट तीन सेंटीमीटर है, घन का आयतन है इक्यासी रूट तीन सेंटीमीटर। अब देखिए ठीक है, यदि घन का आयतन दे दिया है इक्यासी रूट तीन सेंटीमीटर, तो आप इसको क्या करोगे, ए हटाओ, यहां से क्यूब हटाओगे तो क्यूब रूट हो जाएगा, क्यूब रूट हो जाएगा इतना, यानी ये अगर हम कहें, क्या बोल रहे हैं जी हम, यदि किसी घन का आयतन है इक्यासी रूट तीन सेंटीमीटर तो इसका कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा, इसका कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा। ठीक है, अगर घन का आयतन होता है तो घन का आयतन है इक्यासी रूट तीन, ये गलती टाइप किया है क्या, अगर इसको हम यहां से ए बराबर लिखते हैं तो क्यूब रूट हो जाएगा, और क्यूब रूट हो जाएगा यानी इस रूट के अंदर चला जाएगा, तो मान लो ये क्या हो जाएगा जी, ये तीन आठ तीन चौबीस, दो सौ तैतालीस, सात का क्यूब होता है तीन सौ तैतालीस, ये गलत दिया क्या, किसी घन का आयतन, आप लोग देखो तो इसको जरा, मुझे कहीं लगता है कि गलती दिया क्या।
नहीं ठीक है, ठीक है, नहीं सही है। देखो तो जरा, यदि किसी घन का आयतन, घन का आयतन, अच्छा एक क्यों देखो, घन का आयतन इक्यासी है ना, इक्यासी और रूट तीन है, तो कोई बात नहीं, यहां से अगर क्यूब हटाएंगे तो क्यूब रूट देंगे और इक्यासी गुना ये रूट तीन लिखेंगे। अच्छा इसको ऐसे भी लिख सकते हो, देखो ना जरा, एक क्यू है, इक्यासी को क्या लिख सकते हो, नौ गुना नौ, नौ नमा इक्यासी, अच्छा गुना रूट तीन लिख सकते हो। अब एक बात बताओ, और ऐसे लिख सकते हो तुम, कैसे लिख सकते हो कि नौ ठीक है, ठीक है, और मान लो इसको हम नौ ती या सत्ताईस लिख दे, एगो नौ लिख दे और नौ ती या सत्ताईस लिख दें और तीन लिख दें, ऐसा लिख सकते हैं। हाँ ऐसा भी लिख सकते हैं, नौ ठीक है, ये देखो नौ को तीन तिहाई नौ लिख दिया। ए का मान देखो, एक बार मैं और थोड़ा बढ़ा के लिखता हूं ताकि ये आपको समझ में भी आएगा। और देखो ये नौ तो ठीक है, ये नौ तिया सत्ताईस, एक काम कर देते हैं, इस सत्ताईस कर देते हैं ताकि सत्ताईस का हम घनमूल बना पाए। और रूट ये तो नौ तिया सत्ताईस हो गया, इसको आप रूट तीन और गुना रूट तीन लिख सकते हैं, और एगो और रूट तीन ये वाला है आपका, आप ऐसे लिख सकते हैं। अब बोलिए ए का मान जो आपका आया सत्ताईस का घनमूल तीन आ गया बाहर में, और ये तीन गो रूट तीन में से एगो रूट तीन आया बाहर। कहने का मतलब यह है कि अगर हम इतना का क्यूब कर देते हैं तो तीन का क्यूब है ना, और उसका क्यूब होने पर वो इक्यासी रूट तीन हो जाएगा, तीन रूट तीन हो गया। आपको इसका कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल तो सिक्स ए स्क्वायर होता है, छह गुना ए स्क्वायर यानी इसका स्क्वायर, तीन का स्क्वायर नौ, नौ गुना तीन हो जाएगा, तो छह नमा चौवन, चौवन तिहाई कितना एक सौ बासठ, चौवन तिहाई एक सौ बासठ, आपका आंसर ऑप्शन बी हो गया। सही है, गड़बड़ नहीं है जी। आपका आवाज बहुत ही अच्छा लगता है, बीच बीच में एक गाना भी गुनगुना दीजिए, क्या बात है। ये बात समझे, समझे कि नहीं समझे ये बताइए। इसको हम और शॉर्टकट ऐसे ही बना सकते थे। ये घन का आयतन दिया, घन का आयतन दिया इक्यासी रूट तीन। अब देखो क्या है कि ए बराबर क्या होता है रूट अंडर, इसको हम सत्ताईस तिहाई इक्यासी आई रूट तीन लिख सकते हैं। अभी देखो ए का मान तीन तो ये कोई बहरा आ जाएगा, और ये क्या होगा कि इसको हम ऐसा लिख सकते थे, क्यूब रूट है, क्यूब रूट, हम इसको ऐसा लिख सकते थे रूट तीन गुना रूट तीन, ये तीन ही होता है, एक और रूट तीन, एगो रूट तीन है, यानी ये का मान हो गया तीन रूट तीन। अब हमारा पूछा है कि बताइए इसका कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल टोटल सरफेस एरिया, तो वो होता है हमारा सिक्स ए स्क्वायर, यानी छह, और ए स्क्वायर का मतलब इतना का स्क्वायर, तो तीन का स्क्वायर नौ हो जाता है और रूट तीन का स्क्वायर तीन ही हो जाता है, तो नौ तिया सत्ताईस, छह गुने सत्ताईस यानी हुआ एक सौ बासठ। हमारा आंसर ऑप्शन बी हो जाता है। सब लोग को आ गया होगा समझ में। चलिए देखो, अक्सर क्या होता है ना, रूट थ्री विकर्ण के साथ दिया हुआ रहता है, इसलिए दिमाग घुमा दिया। अब देखो यहां पर जैसे एक घन के पिंड विकर्ण की लंबाई आठ रूट तीन सेंटीमीटर, तो दिमाग में फिक्स रहता है। अच्छा इधर क्वेश्चन कम दिखता है, मैं ये खिड़की बंद करता हूं। अब बोलो, अब मुझे लगता है अब सही दिखेगा। एक घन के पिंड के विकर्ण की लंबाई आठ रूट तीन सेंटीमीटर है, घन है घन, तो घन का विकर्ण होता है रूट थ्री गुना ए, और विकर्ण दिया है आठ रूट तीन। यही होता है दिमाग में, रूट तीन से रूट तीन कटता है, ए का मान आठ। इसका आयतन पूछा है तो आयतन तो वॉल्यूम होता है भाई, वॉल्यूम होता है भुजा क्यू, यानी आठ का क्यू तो पांच सौ बारह होता है। पांच सौ बारह कोई भी बता सकता है आपको, इसका आंसर कोई भी कह सकता है कि ऑप्शन ए होता है। आया बात समझ में? बहुत बढ़िया। अब एक बात ध्यान देना, यहां इस सवाल को देखो, एक घन का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल पंद्रह सौ छत्तीस वर्ग मीटर है, इसका आयतन ज्ञात कीजिए। एक घन का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल है, घन है तो घन का सिक्स ए स्क्वायर होता है टोटल सरफेस एरिया, और वो दिया हुआ है पंद्रह सौ छत्तीस। अब छह से अगर काट दें, छह दूना बारह, छह पचे तीस, छह पचे तीस, उसके बाद कितना बचा, छह दूना बारह तीन, छह पचे तीस तीन, अरे वो छत्तीस है ना जी, गलत हम लिख दिए। सिक्स ए स्क्वायर बराबर कितना हो गया पंद्रह सौ छत्तीस, छह से काट दिया, छह दूना बारह तीन, छह पचे तीस, छह एक छत्तीस, यानी ए बराबर हो गया सोलह। अब कहता है इसका आयतन बताइए, सोलह का क्यू बताना है, सोलह का क्यू होगा वॉल्यूम, वॉल्यूम हो जाएगा सोलह का क्यू कितना, चालीस छियानवे होता है, सोलह का क्यू चालीस छियानवे, कम से कम देखो पच्चीस तक तुम क्यू याद रखना, पच्चीस तक क्यू याद रखना है आपको, पच्चीस तक क्यू याद रखिएगा तो बहुत अच्छा रहेगा, है ना। इस सवाल को देखिए, सवाल है छत्तीस मीटर लंबी, अठारह मीटर चौड़ी और नौ मीटर ऊंचाई वाले एक घनाभ को पिघलाकर एक घन में बदल दिया जाता है, घन के विकर्ण की लंबाई क्या होगी? कोई भी एक वस्तु को पिघलाकर दूसरा वस्तु बदलते हैं तो आयतन वही रहेगा, मात्रा तो उसकी उतनी ही रहेगी, आयतन वही रहेगा, बस शेप बदल जाएगा, उसका आकार बदल जाएगा। जैसे गोला को आप नमार के छड़ बना दो एकदम खींच खाच के, है कि नहीं? तो बात को समझो, आयतन वही रहेगा। 36 मीटर लंबाई, 18 मीटर चौड़ाई और 9 मीटर ऊंचाई वाले एक घनाभ को पिघलाकर एक घन में बदला जाता है। तो उस घन का विकर्ण पूछा है, तो पहले तो घन का आयतन के बराबर ये आयतन होगा, ये आयतन होगा, तो 36 गुना 18 गुना 9, घन के आयतन के बराबर ये घनाभ का आयतन होगा। क्यूब हटेगा इधर से तो उधर क्यूब रूट चढ़ जाएगा, क्यूब रूट चढ़ जाएगा। तो 36 को एक काम करो, ये 36 है ना, हम इसको ऐसे लिख सकते थे नौ चौके छत्तीस, इसको नौ दूना अठारह, इसको एगो नौ रहने देते हैं, यानी कि तीन नौ में से एक नौ बाहर आ जाएगा, एक नौ बाहर आ गया। अब क्या हुआ, अब ऐसा हुआ कि चार दूना आठ, आठ में से तो सिर्फ बाहर दो आएगा, यानी कि ए का मान हमारा जो आ गया जी, ए का मान क्या हो गया, नौ दूना अठारह, नौ दूना अठारह हो गया ए का मान। हम लोगों से पूछता है घन के विकर्ण की लंबाई, तो घन का जो विकर्ण होता है वो कोई लफड़ा वाला चीज नहीं होता है, रूट थ्री गुना भुजा होता है। तो रूट तीन तो पता है, और अठारह से गुना होगा तो अठारह रूट तीन हो जाएगा, अठारह रूट तीन ऑप्शन ए आंसर हो जाएगा। बहुत बढ़िया, सभी लोग बना पा रहे हैं, लेकिन एक बात है, लाइक नहीं कर पा रहे हैं। क्या बात है बताओ, क्यों? अच्छा, कुछ लोग सोचते हैं ना कि ये सब न पढ़ेंगे तब भी काम चला लेंगे, बिना पढ़े तो काम ही नहीं चलना है जी। आ जाओ, एक दीवार जिसकी ऊंचाई उसकी चौड़ाई के छह गुने और लंबाई उसके ऊंचाई के आधार के बराबर है, आधे के बराबर है, आयतन तेईस हजार नौ सौ अंठावन सेंटीमीटर क्यूब है, तो दीवार की चौड़ाई ज्ञात करना है। देखिए सवाल है, एक दीवार जो है एक घनाभ का आकार कहीं होता है, क्योंकि दीवार में लंबाई चौड़ाई ऊंचाई होता है, होता है कि नहीं? घनाभ में, घनाभ में लंबाई चौड़ाई ऊंचाई होता है और दीवार में भी लंबाई चौड़ाई ऊंचाई होता है। तो अब देखिए, एक दीवार जिसकी, एक दीवार जिसकी ऊंचाई उसकी चौड़ाई के छह गुना है, जिसकी ऊंचाई उसके चौड़ाई के छह गुना है। देखो लंबाई चौड़ाई ऊंचाई का क्या बोला, कहा कि ऊंचाई चौड़ाई के छह गुना है, अगर ये एक्स है तो ये छह एक्स है, ऊंचाई चौड़ाई के छह गुना है। अब कहता है और लंबाई, हाँ छह गुना है, लंबाई उसके ऊंचाई के आधे के बराबर है, लंबाई उसके ऊंचाई के आधे के बराबर है, ऊंचाई के आधा, ऊंचाई छह एक्स था, ये थ्री एक्स हो जाएगा। अब इसका आयतन इतना दिया है, तो आयतन जब दिया है तो आयतन का फॉर्मूला लगाएंगे, लंबाई गुने चौड़ाई गुने ऊंचाई। तो छह एक्स गुना एगो एक्स और गुना ये तीन गो एक्स, इस सबको गुना कर दिए तो आयतन हुआ, और आयतन है तेईस नौ सौ अंठावन। अब जरा ध्यान दे, अगर हम इसको काट देते हैं।
अगर किससे काट दूं बोलो, तीन से छह से ही काट देता हूं। अगर मैं छह से काट दिया तो छतरी अट्ठारह, शेष बच गया पांच, पांच पर नौ उनसठ, छह नमा चौवन पांच, पांच पर पांच पचपन, छह नमा चौवन, शेष बच गया कितना एक, तो छतरी अट्ठारह। अब देखो तीन से काट दिया तो तेरह सौ इकतीस हो जाएगा, ये एक्स गुना एक्स गुना एक्स, एक्स क्यू हो जाएगा, एक्स क्यू बराबर तेरह सौ इकतीस, यानी ये ग्यारह का क्यू होता है, एक्स का मान ग्यारह हो गया। आपको पच्चीस तक क्यू ध्यान रखना है, एक्स का मान ग्यारह हो गया, ऑप्शन सी आपका आंसर हो गया, यही होगा। तो बहुत बढ़िया आप लोग बना पा रहे हैं, ये अच्छी बात है। आपसे यही पूछा है ना, दीवार की चौड़ाई, एक्स का मान पूछा है, ग्यारह आपका आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पर। सवाल देखो बहुत बढ़िया है। पंद्रह सेंटीमीटर भुजा वाले ठोस घन को पच्चीस सेंटीमीटर लंबाई, बीस सेंटीमीटर चौड़ाई और अठारह सेंटीमीटर ऊंचाई वाले आयताकार कंटेनर में गिराया जाता है। कंटेनर आंशिक रूप से पानी से भरा हुआ है। यदि घन पूर्णतः पानी में डूब जाता है तो पानी के स्तर का उत्थान सेंटीमीटर में ज्ञात करिए। इस सवाल को समझो, एक बार मैं इसको समझाना चाहता हूं। बनाने के लिए तो इसको फटाक से मैं बना दूंगा और फटाक से बना दूंगा तो आंसर ऑप्शन ए आ जाएगा छह दशमलव सात पांच सेंटीमीटर, लेकिन ये आपको बाउंस कर जाएगा कि कैसे। तो आइए इसको हम जरा समझते हैं। एक बार आप चाहते हैं इसका कॉन्सेप्ट समझना। हुआ यह है कि पंद्रह सेंटीमीटर भुजा वाला एक ठोस घन है, एक ऐसा घन है जो सिर्फ पंद्रह सेंटीमीटर भुजा का है। मान लो एक ऐसा घन है, इसकी प्रत्येक भुजा कितनी है जी, पंद्रह है, इसकी प्रत्येक भुजा पंद्रह है, ये पंद्रह है, पंद्रह, प्रत्येक भुजा पंद्रह है इसकी। ये घन को ना उठा के एक आयताकार कंटेनर का क्या मतलब हुआ, आयताकार कंटेनर का मतलब हुआ कि वो ना एक घनाभ है, क्योंकि इसकी भुजा आयताकार ही होती है, कंटेनर जिसमें कुछ रखा जा सकता है, जिसकी आयतन हो। सुनो, तो इसको उठा के इसमें डालना है, हैं? इसको उठा के इसमें डालना है। अब मान लो कि इसमें ना पहले पानी भरा हुआ था, पहले पानी भरा हुआ था, इसमें इतना पानी भरा हुआ था, तो अब इसको जब इसमें डालोगे, ध्यान दो, एक कौवा जब पत्थर डाल डाल के पानी को ऊपर कर लेता है, पीता है, आपने बचपन में पढ़ा होगा, है ना, बचपन में तीसरे चौथे क्लास में पढ़ा होगा। क्या किया था, एक कौवा पत्थर उसमें डालता था तो घड़ा में, तो पानी ऊपर आता था, वो पानी को पीता था। तो जब इसमें कुछ अगर हम डाल देंगे तो डाल देंगे तो क्या होगा कि पानी ऊपर की तरफ बढ़ेगा, और कोई पत्थर डालेंगे तो और ऊपर बढ़ेगा। तो सवाल ये कह रहा है कि अगर इस घन को इसमें डाल दिया जाए, इस घन को इसमें डाल दिया जाए, तो अगर इसमें हमने घन को डाला ना तो हुआ ऐसा मेरे भाई, हुआ ऐसा, अगर मान लो ये घन को आपने डाल दिया तो हुआ ऐसा क्या कि इसमें वो डूब गया, पूरी तरह से डूब गया, तो पूरी तरह से डूब गया। अब बताओ तो पानी तो बढ़ गया होगा, क्योंकि जैसे ही हम इसमें घन डाले तो पानी बढ़ा। तो वही पूछ रहा है, वही कह रहा है सवाल कि बताइए 15 सेंटीमीटर भुजा वाले ठोस घन को 25 सेंटीमीटर लंबाई, 20 सेंटीमीटर चौड़ाई और 18 सेंटीमीटर ऊंचाई वाले आयताकार कंटेनर में गिराया जाता है। इसमें गिरा दिए, कंटेनर आंशिक रूप से पानी से भरा हुआ है, माने उसमें कुछ पानी था। यदि पूर्णतः पानी में डूब जाता है, वह घन जो है पूर्णतः पानी में डूब जाता है, तो पानी के स्तर में सेंटीमीटर में वृद्धि, मतलब राइजिंग, उत्थान, पानी के स्तर में उत्थान। यानी आपसे पूछ रहा है कि जरा बताइए कि पानी कितना ऊपर उठ गया, ये बताओ। एक बात बताओ, कोई भी चीज इसको डालोगे तो ये आयतन ही है, पानी इसमें आयतन ही है, इसको जब डालेंगे हाइट कितना बढ़ेगा? पानी क्या जहां हमने इसको डाला, इस घन को डाला, क्या पानी इसी जगह उठेगा? नहीं, पूरे में उठेगा, पूरे में उठेगा। तब पूरा यानी कि लंबाई और चौड़ाई देखना होगा और उठ कितना जाता है ये देखेंगे। तो उठेगा उतना जितना इसका आयतन होगा। आयतन तो उतने बढ़ेगा जितना इस घन का आयतन होगा। जो घन तुम इस घनाभ के अंदर डाल रहे हो, उठेगा पानी, टोटल पानी कितना होगा जितना इस घन का आयतन होगा, और पूरा में छिड़िया जाएगा, ये पूरे में पसर जाएगा पानी जी। बात है समझ में? तो लंबाई और चौड़ाई कितना लंबाई और चौड़ाई में पसरेगा, ये बात देखना होगा। यानी हम ये कह सकते हैं कि ये जो घन का आयतन है, घन का आयतन जो है, ठीक बात है, तो ये जो घन का आयतन है यह पसर जाएगा। पंद्रह का क्यू होता है तैंतीस पचहत्तर, पंद्रह का क्यू होता है तैंतीस पचहत्तर, याद रखना। ये पंद्रह का अगर क्यू कर देता हूं तो तैंतीस पचहत्तर, यानी इतनी मात्रा इस ड्राम के अंदर, इस टैंक के अंदर जा रही है। और ये तैंतीस पचहत्तर जो है ना मेरे भाई, ये तैंतीस पचहत्तर जो आयतन है ना, ये आयतन कितना में पसर जाएगा? पसर जाएगा, इसकी लंबाई देख लो, पच्चीस सेंटीमीटर लंबी और बीस सेंटीमीटर चौड़ी, यानी पच्चीस सेंटीमीटर लंबी और बीस सेंटीमीटर चौड़ी में पसर जाएगा। और एच से गुना कर देंगे तो आयतन हो जाएगा, वो एच निकल जाएगा कि कितना पानी ऊपर उठेगा। बात है समझ में? अब काटा पीटी करो, पच्चीस से अगर इसको काटता हूं मैं तो पच्चीस से कट जाएगा, देखो पच्चीस से कम पच्चीस, शेष बच गया कितना आठ, आठ पर सात सतासी, तो पच्चीस तिहाई पचहत्तर, तो सतासी में से पचहत्तर घट गया, सात में से पांच गया दो, चलो पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस, एक सौ पैंतीस बार में, एक सौ पैंतीस बार में। कहने का मतलब ये आयतन और ये आयतन बराबर है, क्यों? क्योंकि लंबाई 25, चौड़ाई 20 और ऊंचाई हमने एच मान लिया, तो यही आयतन जो घन आप रखने जा रहे हो उसमें उसी आयतन के बराबर ना पानी उठेगा। तो अब देखिए हाइट निकल जाएगा, एच बराबर कितना निकल जाएगा, 135 को 20 से भाग दे दीजिए, तो यानी कि आप चाहो तो 5 से और 4 से भाग दे सकते हो, या इसको 2 से, इसको 2 गुना 10 कर दो और 2 से भाग लगा दोगे तो इसको कितना हो जाएगा सड़सठ दशमलव पांच और दशमलव एक अंक और बात जाएगा, यानी छह दशमलव सात पांच हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा आपका, यानी हाइट इतना बढ़ जाएगा, हम्म, हाइट इतना बढ़ जाएगा। बात आए समझ में? तो ऐसे सवाल में कभी भी आपको इस बात को ध्यान रखना है कि जब कभी भी उसमें हम कोई भी पत्थर या कोई ईंट डालते हैं तो आयतन कितना बढ़ेगा, जिस चीज को हम डाल रहे हैं उसका आयतन क्या है, क्या वो गोल गोला डाला जा रहा है, घन डाला जा रहा है, ये चीजें, या कोई बेलन डाल दिया गया, ठोस बेलन, ये चीजें आपको ध्यान में रखना होगा। तो हमने डाला यहां पर एक घन, तो तैंतीस पचहत्तर इसका आयतन होगा। ये आयतन कितना दूर में पसरेगा जी, तो पूरा एरिया देख लीजिए, एरिया होता है लंबाई गुने चौड़ाई, 25 गुना 20, और आयतन निकालना है, चूंकि यह आयतन आयतन के बराबर, हाइट ले लेते हैं एच, मुझे नहीं पता था, वो हाइट निकल गया हमारा 6.75। तो आपको काम यही करना है। बात है समझ में? अब आ जाओ अगला सवाल देखो, किसी आयताकार जलाशय में 126 किलो लीटर पानी है, जलाशय की गहराई 3.5 मीटर है और इसकी लंबाई 8 मीटर है, जलाशय की चौड़ाई ज्ञात करो। देखो पानी यहां पर किलो लीटर में है तो कुछ चेंज करने की जरूरत नहीं है, लेकिन मीटर क्यूब सेंटीमीटर क्यूब में पानी रहता है तो उसको हम चेंज करते हैं। तो आगे के सवाल में हम आपको बताएंगे। सुनिए, एक आयताकार जलाशय में 126 लीटर पानी है, जलाशय की गहराई इतना मीटर है और उसकी लंबाई इतना है, तो जलाशय की चौड़ाई क्या है? तो कोई दिक्कत नहीं, आप यहां पर जब गहराई दे दिया है, लंबाई चौड़ाई ऊंचाई, यानी आठ गुना साढ़े तीन मान लो, और चौड़ाई पूछा है तो बी लिख दो, और ये 126 बराबर में हो गया। इ-, इसको आप लिख सकते हो ऐसे पैंतीस बटा दस लिख सकते हो, लंबाई चौड़ाई लंबाई चौड़ाई ऊंचाई हो गया आयतन, आयतन बराबर इसके। अब सात से काटेंगे तो पांच बार में, या सात से काटेंगे अठारह सते छब्बीस से, पांच से दो बार में और दो से इसको चार बार में, चार का आधा दो होता है, अठारह का आधा नौ होता है, तो बी बराबर हो गया नौ बटा दो, यानी हम बोल सकते हैं साढ़े चार। साढ़े चार कहाँ है? ऑप्शन बी में है, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत सिंपल है, बहुत इजी है। आ जाइए एक सवाल और ऐसा ही है, एक सवाल ऐसा है, इसको करके देखिए जरा। किसी घनाभकार टंकी की क्षमता 12,288 किलोलीटर है, इसकी लंबाई 32 मीटर है और इसकी चौड़ाई और ऊंचाई का अनुपात तीन अनुपात दो है, तो टंकी की चौड़ाई ज्ञात करिए। सवाल देखो जरा क्या कहता है, किसी घनाभकार टंकी की क्षमता है 12,288 किलोलीटर। अगर ये किलोलीटर दिया हुआ है, हमें कुछ करने की जरूरत नहीं है, बस लंबाई चौड़ाई ऊंचाई आयतन लिखो। 32 मीटर उसकी चौड़ाई और ऊंचाई इतना है। अच्छा, इसकी लंबाई है 32, लंबाई 32 दिया हुआ है, लेकिन चौड़ाई और ऊंचाई रेशियो में दिया हुआ है तीन अनुपात दो, तो इसको एक्स सटा देंगे और क्या। और यहां पर क्या कहता है, कहता है सवाल इतना है आयतन, आयतन निकालने के लिए लंबाई गुने चौड़ाई गुने ऊंचाई, यानी 32 गुना तीन एक्स गुना दो एक्स, ये आयतन हो गया। और आयतन है जी 122 और 88। हम काटा पीटी करेंगे तो चलिए काट ही देते हैं, दो से काट दें, दो से काट दें तो दो छह के बारह, दो एक कम दो, दो चौके आठ, दो चौके आठ, चार चार आठ एक नौ, नौ छह पंद्रह, तीन से काट ही सकते हैं, तीन से काटिएगा, तीन दूना छह, एक उतरेगा, जीरो दीजिएगा, उसके बाद आप कितना लगाइएगा, चौदह, तीन चौके बारह लगाइएगा, दो तीन अठे चौबीस लगाइएगा। अब अगर आप काटते हैं तो बत्तीस से यह कट जाएगा सीधे चौसठ बार में। अब x गुना x क्या होता है, x square बराबर चौसठ हो जाता है, तो x का मान क्या हो जाएगा जी, आठ हो जाएगा। आठ हो गया, आपसे पूछा है चौड़ाई, चौड़ाई हो जाएगा आठ तिरी चौबीस, चौड़ाई कितना हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा, वो आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। कोई दिक्कत नहीं है, बहुत बढ़िया। आप लोग लाइक नहीं करते हो, लाइक तो करते ही नहीं हो, चलो कोई बात नहीं है। अगले सवाल की तरफ चलते हैं। क्या इस सवाल को आप लोग कर पाएंगे? किसी घनाभ के तीन आसन्न फलक का क्षेत्रफल 32 वर्ग सेंटीमीटर, 24 वर्ग सेंटीमीटर और 28 वर्ग सेंटीमीटर है। तीन फलक का आयतन क्या है? तीन घनाभ के आसन्न फलक यानी तीन लगातार फलक, तीन लगातार सटे हुए फलक। बात है समझ में? अब देखो, घनाभ की जब ये चीजें पता हो तो आयतन निकालना बहुत आसान है। हमें तो एक बात है कि लंबाई चौड़ाई ऊंचाई से आयतन निकालते हैं और उसके क्षेत्रफल से भी आयतन निकालते हैं। मेरे भाई ध्यान देना, तीन आसन्न फलक का मतलब फ्रंट वाला का एक क्षेत्रफल, एक ऊपर वाला का क्षेत्रफल, एक उधर साइड वाले का क्षेत्रफल दिया हुआ है।
अगर ऐसा है तो कुछ नहीं, वॉल्यूम निकालने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, रूट अंडर वही L B plus B H plus L H जो आपको दिया गया है, यही तो करना है। तीन आसन्न फलक, लंबाई चौड़ाई का एक दिया गया आपको बत्तीस, उसके बाद दिया गया चौबीस, उसके बाद दिया गया एल एच का मान दिया गया अड़तालीस, यही तो दिया हुआ है। अब आप इसको निकालने की कोशिश करें, बत्तीस सोलह, इसमें सोलह मिल जाएगा, तो सोलह दूना बत्तीस इसको लिख देता हूं, चौबीस को रहने देता हूं अभी, और इसको सोलह तिहाई अड़तालीस लिख देता हूं। सोलह सोलह में से एक सोलह बाहर आ जाएगा। अब बाकी देख लेते हैं कितना बच गया, चौबीस तिहाई बहत्तर, बहत्तर दूना एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस का बारह आ जाएगा। सोलह गुना बारह तो सोलह दूना बत्तीस के दो हासिल तीन, सोलह एकम सोलह तीन उन्नीस, एक सौ बिरानवे हो जाएगा। ऑप्शन ए हो जाएगा इसका आयतन एक सौ बिरानवे। इसका आयतन कितना हो जाएगा जी, एक सौ बिरानवे हो जाएगा। तो क्या आप समझ पा रहे हैं? हम्म, अच्छा से आ रहा है बात समझ में? चलिए, तो कभी भी दो लगातार सतह, जैसे एक सवाल और, ये सारे सवाल पूछे गए आपके किसी न किसी एसएससी के एग्जाम में, सुन लो, बिहार एसएससी वाला भी सुन लो और ssc gd वाला भी सुन लो, यही सवाल आता है। सवाल देख लो, कहता है यदि घनाभ डिब्बे के तीन आसन्न फलकों का क्षेत्रफल सात सौ उनतीस, पांच सौ उनतीस और दो सौ नवासी वर्ग सेंटीमीटर है तो डिब्बे का आयतन क्या है? जब भी दो दो मतलब तीन गो एरिया होता है उसी का डबल होता है घनाभ में, होता है कि नहीं? लंबाई चौड़ाई दो बार, चौड़ाई ऊंचाई दो बार, है कि नहीं? ये सब दो दो बार होता है, L B B H L H दो दो बार होता है। आपको वही चीजें दे दिया गया है, एल बी का मान, बी एच का मान, एल एच का मान। आपको वॉल्यूम पूछा गया है, वॉल्यूम पूछा गया है, रूट अंडर, बस इसके लिखो सात सौ उनतीस, तीनों एरिया को लिखो सात सौ उनतीस, पांच सौ उनतीस, दो सौ नवासी। हम क्या करने वाले हैं, सात सौ उनतीस को सत्ताईस, पांच सौ उनतीस को तेईस और दो सौ नवासी को सत्रह। गुना थोड़ा हार्ड है, इकाई अंक चेक करो, सतिया इक्कीस, सतिया इक्कीस, एक एक सत्य सात, यानी लास्ट में सात वाला एक के गो आंसर है, ऑप्शन बी है दस पांच सौ, दस पांच सौ संतावन। बात आया समझ में? नहीं आया समझ में? बहुत बढ़िया से समझ में आ रहा है। तो चलिए और आगे बढ़े, ध्यान देना। अब बताओ, तेरह नंबर सवाल को बताओ। दो मीटर भुजा वाले घन बॉक्स में पांच सेंटीमीटर भुजा वाले कितने घन रखे जा सकते हैं? दो मीटर भुजा वाले घन बॉक्स में पांच सेंटीमीटर भुजा वाले कितने घन रखे जा सकते हैं? सवाल ऐसे आ गया, सवाल ऐसे आ गया। अभी मैंने आपको प्रतिशत वृद्धि कमी वाला नहीं पढ़ाया है, वो आगे मिसलेनियस क्वेश्चन भी चलेगा। हाँ, आगे मिसलेनियस क्वेश्चन में क्या होगा, अधिकतर जो सारे फिगर होंगे ना एक दूसरे से मिलते रहेंगे, लेकिन आपके बिहार एसएससी और ssc gd में वैसे नहीं पूछते। अब सुनो, तो जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं मैं उसी टाइप का पढ़ा रहा हूं। दो मीटर भुजा वाले, दो मीटर का मतलब क्या हुआ? देखो, दो मीटर का मतलब हुआ दो सौ सेंटीमीटर, दो सौ सेंटीमीटर हुआ। कहता है दो सौ सेंटीमीटर भुजा वाले बॉक्स में पांच सेंटीमीटर भुजा वाले कितने घन रखे जा सकते हैं? तो पहले एक काम करो ना, बड़का घन के आयतन में छोटका घन के आयतन से भाग दे दो, बड़का घन के आयतन में छोटका घन के आयतन से भाग दे दो। बड़ा वाला घन का आयतन हो जाएगा दो सौ, सॉरी दो सौ गुना दो सौ गुना दो सौ, तीन बार लंबाई चौड़ाई ऊंचाई सब दो सौ होगा। छोटका घन का आयतन सब सेंटीमीटर पांच गुना पांच गुना पांच हो गया। पांच से कटा चालीस बार में, पांच से कटा चालीस बार में, पांच, पांच है सॉरी, पांच से कटेगा चालीस बार में, चार का क्यूब होता है चौसठ और तीन जीरो ऊपर से चौसठ हजार घन रखे जा सकते हैं, छोटे छोटे, है ना। बहुत बढ़िया, आ जाइए। ये भी सवाल पूछा गया आपके एग्जाम में, मैं फालतू आपको कुछ पढ़ा ही नहीं रहा हूं। अब देखो, अब यहां पर आगे जो भी सवाल है आप लोग इस सवाल को करके कमेंट में बताओगे। आज की सेवा हम रखेंगे यहीं पर। मुझे लगा है भूख, और सवाल तो इसमें लगभग पच्चीस गो था, तीस गो था, पर इसको मैं आज यहीं रहने दूंगा। और बहुत जल्दी आपको मैं क्या पढ़ाने वाला हूं, मिसलेनियस क्वेश्चन कराने वाला हूं। जैसे हमारा टॉपिक वाइज शुरू होता है, खत्म होता है, तो उसके बाद हम मिसलेनियस क्वेश्चन पूरा सेट चलाएंगे। और जो भी बच्चे आप लगातार हमसे जुड़े हुए हैं, याद रखना एग्जाम में बहुत फायदा होने वाला है, बहुत अच्छे स्कोर करोगे तो मैथ में या रीजनिंग में। रीजनिंग के लिए राघव सर का डेली का क्लास होता है, होता है ना, तो डेली हम अपलोड करवाते हैं वीडियो, रिकॉर्डेड वीडियो अपलोड करवा देते हैं, तो कोई दिक्कत है क्या? उसमें बहुत मजा आता है। बताओ, रिकॉर्डेड वीडियो में भी तो बहुत मजा आता है, आपके टाइम बर्बाद नहीं होता है, है ना। चलो इसका आंसर सात सौ छप्पन हमारे भाई ने करना शुरू कर दिया। चलो।
तो रिकॉर्डेड वीडियो अपलोड करवा देते हैं तो उसमें आपका टाइम बर्बाद नहीं होता, आप आराम से देख पाते हैं। देखो लाइव में थोड़ा सा तो ये होता है कि लोग उसमें ना कमेंट में बात करते रहता है, बात करते रहता है, तो उसमें भी समय बर्बाद होता है। बाकी ठीक है, सर का मैं रिकॉर्डेड वीडियो ही अपलोड करवा दिया करूंगा। उसके बाद अभी पूरा मिसलेनियस क्वेश्चन का पूरा सेट प्रैक्टिस करवाऊंगा, आप लोग अच्छे से तैयारी कर पाओगे। फिर मिलते हैं कल के क्लास में। राघव सर का क्लास आता है क्या? हाँ बिल्कुल, राघव सर का डेली क्लास आ रहा है डेली। अब मैं कोशिश करूंगा दो बजे डेली वीडियो अपलोड करवाने का उनकी, दो तीन बजे के बीच में। चलिए, थैंक यू।